सिख्षा का अधिकार अध्मियम 2009 के तहट प्रतेग विद्याले में मानकों के अनुसार स्कूल भवन तथा बाउंडरी वाल होनी चाहिए। परंद बड़े अपसोस की बात है कि जौनपूर जनपत के बर्सठी बलाग के प्राथमी विद्याले धनीपूर में पिछले दस सालों से स्कूल भवन तथा बाउंडरी वाल छतिक रस्थ होने के कारण सौम्या सहित 63 बच्चों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। और क्या समस्या है आपके विद्याले में बांडरी की क्या समस्या है। बच्चों के परसानी बैटने में और हम लोगों को भी परसानी बढ़ाने में। और हमेशा डर बना रहता है कि प्राथमी विद्याले धनीपूर में बांडरी वाल नहीं बना था। जिस पर मैंने एक वीडियों बनाया था, वीडियों बनाने के बाद उस वीडियों के माध्यम से समुदाय को जागरु को असंगतित करते हुए मैं उनके सहयोग से इस समस्या पर बदलाव ला पाई तो बांडरी बन गया है तो क्या फाइदा हुआ है? बांडरी बन गई है तो फाइदा क्या हो रहा है बांडरी बन गई है तो फाइदा क्या हो रहा है बटा? मैं बांडरी बन गया तो मैं सुर्ची था जॉर्म को अडाब करने में जाते में लिए तो क्या भाइदा क्या रहा है तो क्या बन गया है? पर्दवान के सहयों से बांटी कुमत बन गई है, काफी बांटी का पांग हो गया सब्सक्राइब है, आप लोगों का तो सहयों को जाता ही है, वीडियो अबावार वालेंटेज आप जो है, तो इसके लिए आप लोगों को हम धन्यवाद दिना चाहते हैं, कि आप लोग समस्याओं को उठाते हैं और उसे सब्सक्राइब लावरू करते हैं, और समस्या के समाधान में अपना सहयों देते हैं आपसे कुमत जाहती हूँ कि इसी प्रकार समुदाय में समस्याओं पर वीडियों बना कर उनके सहयों से बदलाव लाती रहूं, मैं बविता मौर्या जाउनपूर उत्तरप्रदेश से इंडियान हड के लिए